Hello students, B A second year economics paper first में आज हम आपको Methods Of Measuring National Income यानी कि राष्ट्रीय आय गणना की विधि के बारे में बताएँगे। इसमें निम्न विधियाँ हैं। नंबर फर्स्ट, प्रोडक्शन मेथड और वैल्यू एडेड मेथड, उत्पादन रीति अथवा मूल्य वृद्धि रीति। इसका अर्थ सुनिए। इस विधि में उत्पादन विधि प्रोडक्ट मेथड अथवा शुद्ध उत्पादन विधि नेट आउटपुट मेथड भी कहते हैं। इस विधि के अंतर्गत राष्ट्रीय आय की गणना करने के लिए एक वर्ष की अवधि उत्पन्न की गई वस्तुओं और सेवाओं का शुद्ध मूल्य ज्ञात किया जाता है तथा उनका योग करके कुल उत्पाद का मूल्य ज्ञात किया जाता है। प्रोफेसर कुजनेट्स ने इस पद्धति को कमोडिटी सर्विस मेथड कहा है क्योंकि इसमें वस्तुओं और सेवाओं के प्रवाह का योग किया जाता है। इस विधि में, इस विधि को शुद्ध मूल्य विधि रीति इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें वस्तुओं के उत्पादन क्रम में शुद्ध मूल्य में वृद्धि की जाती है। उत्पादन करने वाली प्रत्येक इकाई बाजार में वस्तुओं और सेवाओं का विक्रय करती है। इससे उसके स्टॉक में चेंजेस होते हैं। उसके कुल उत्पादन का मूल्य उसके विक्रय मूल्य यानी कि सेल्स प्राइस प्लस स्टॉक के बराबर होता है। इस इकाई द्वारा विक्रय को हम अंतिम वस्तुओं का विक्रय कह सकते हैं। उदाहरण के लिए सुनिए, एक किसान अपने परिवार द्वारा श्रम किए जाने के फलस्वरूप पाँच क्विंटल गेहूँ का विक्रय करता है और दो हजार रुपये प्राप्त करता है। अब कल्पना करो, किसान इस गेहूँ को आटा चक्की चलाने वाले को बेचता है तो उसके लिए गेहूँ का क्रय मध्यवर्ती उपभोग यानी कि इंटरमीडिएट कंजम्पशन है, क्योंकि वह गेहूँ को आटे में परिवर्तित कर उसे दो हज़ार पाँच सौ रुपये में बेचता है, जो एक डबल रोटी बनाने वाले बेकर द्वारा क्रय किया जाता है। अब यहाँ आटे का विक्रय अंतिम उत्पाद है, किंतु बेकर उसका प्रयोग मध्यवर्ती वस्तु के रूप में करता है, अर्थात डबल रोटी बनाने वाला आटे से डबल रोटी बनाकर बेचता है। हम यह मान लेते हैं कि बेकर डबल रोटी की कुल कीमत तीन हज़ार रुपये वसूल करता है। बेकर के लिए डबल रोटी का विक्रय अंतिम वस्तु का विक्रय है। ये डबल रोटियाँ विभिन्न दुकानों के मध्य से बेची जाती हैं, जो उनके लिए इंटरमीडिएट इनपुट है। ये सभी दुकानदार उदाहरण के लिए समस्त डबल रोटियाँ तीन हज़ार दो सौ रुपये में बेच देते हैं। अब यदि हम विभिन्न इकाइयों द्वारा उत्पादन के मूल्य को जोड़ें तो यह दो हज़ार रुपये प्लस पच्चीस सौ प्लस तीन हज़ार प्लस बत्तीस सौ बराबर इनका सबका मतलब टोटल कर देंगे तो दस हज़ार सात सौ रुपये होता है। इसे निम्न तालिका में समझाया गया है। जो तो निम्न तालिका में देखिए, सबसे पहले दे रखा है इसमें उत्पादक का नाम, फिर उत्पादन की अवस्था, फिर मध्यवर्ती उपभोग का मूल्य, फिर उत्पादन का मूल्य, फिर प्रत्येक अवस्था में कुल मूल्य वृद्धि। तो इसमें नंबर फ़र्स्ट पॉइंट ये फ़र्स्ट नंबर पे है, ये सेकंड नंबर, ये थर्ड नंबर पे है और ये फोर्थ नंबर पे है और ये फिफ्थ यानी कि फोर माइनस थ्री, इसको फोर में से इस थ्री को माइनस करके जो फिफ्थ में आ जाएगा। देखिए पहले कृषक कृषक की उत्पादन की उसकी अवस्था गेहूँ, फिर मध्यवर्ती उपभोग का मूल्य शून्य यानी कि ज़ीरो और उत्पादन का मूल्य दो हज़ार, तो दो हज़ार में से ज़ीरो को माइनस करेंगे तो दो हज़ार रुपये आ जाएगा प्रत्येक अवस्था में मूल्य की वृद्धि। आटा चक्की वाले, फिर इसका उत्पादन की अवस्था आटा, मध्यवर्ती उपभोग का मूल्य दो हज़ार, फिर इसमें दो हज़ार पाँच सौ, अब दो हज़ार पाँच सौ में से दो हज़ार माइनस कर देंगे तो पाँच सौ रुपये। फिर डबल रोटी बनाने वाला, डबल रोटी बनाने वाला या, यानी कि बेकर, इसमें डबल रोटी दो हज़ार पाँच सौ और तीन हज़ार, तीन हज़ार में से दो हज़ार पाँच सौ माइनस कर देंगे तो पाँच सौ रुपये। फिर दुकानदार में विक्रय तीन हज़ार, इसमें तीन हज़ार दो सौ, तीन हज़ार दो सौ में से तीन हज़ार माइनस कर देंगे तो दो सौ रुपये। तो इसका टोटल कर देंगे, इन सब का टोटल आएगा सात हज़ार पाँच सौ, इन सब का टोटल आएगा दस हज़ार सात सौ और इन सब का टोटल आएगा तीन हज़ार दो सौ। अब दस हज़ार सात सौ में से सात हज़ार पाँच सौ भी माइनस करोगे तब भी इसका टोटल बत्तीस सौ बैठेगा। अब तीन हज़ार दो सौ, तीन हज़ार दो सौ जो वाले बराबर के हैं, इसलिए यहाँ पे हमने तीर से दर्शा दिया है एरो से। अब इसके बाद आगे double counting in income misleading, यानी कि आय के माप में दोहरी गणना भ्रमपूर्ण। उपयुक्त उदाहरण से स्पष्ट है कि राष्ट्रीय आय केवल तीन हज़ार दो सौ रुपये है, ना कि दस हज़ार सात सौ रुपये। प्रत्येक अवस्था में होने वाली मूल्य वृद्धि के योग से ही राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है। अंतिम उपभोक्ताओं को जो डबल रोटी का विक्रय किया जाता है उसका कुल मूल्य ही मूल्य वृद्धि के बराबर होता है, क्योंकि डबल रोटी ही यहाँ अंतिम उत्पाद है, शेष तीनों मध्यवर्ती वस्तुएँ हैं। आगे देखिए, सेकंड आता है इनकम मेथड, यानी कि आय विधि। इसका अर्थ सुनिए। इस विधि के अनुसार एक वर्ष में एक देश के लोगों द्वारा जो शुद्ध आय प्राप्त की जाती है उसका योग कर लिया जाता है। अर्थात उत्पत्ति के विभिन्न साधनों को जो शुद्ध आय प्राप्त होती है उसका योग ही राष्ट्रीय आय होती है। आगे मेन पॉइंट्स और steps for measuring national income by income method, यानी कि आय विधि के अनुसार राष्ट्रीय आय की गणना के महत्वपूर्ण बिंदु। इसमें उत्पादन में विभिन्न उत्पत्ति के साधनों की सेवाएँ ली जाती हैं तथा इसके बदले उन्हें पारिश्रमिक दिया जाता है। इस प्रकार आय विधि के अंतर्गत राष्ट्रीय आय की गणना उत्पत्ति के साधनों को प्राप्त होने वाली आय के आधार पर की जाती है। इस विधि में आय की गणना में निम्न बिंदु महत्वपूर्ण हैं। नंबर फर्स्ट आता है साधन आय की गणना। इसके बारे में सुनिए। उन उत्पादन इकाइयों की सूची बनाना जो उत्पत्ति के साधनों को प्रयुक्त करते हैं। उत्पादन करने वाले ऊद्यमों के अंतर्गत प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र एवं सेवा क्षेत्र की भी सभी उत्पादन इकाइयों का समावेश होता है। आय प्राप्त करने वाले साधनों का विभाजन करना, इसके लिए निम्नांकित साधन आय ज्ञात की जाती है। फर्स्ट पॉइंट है इसमें उत्पादन में कार्यरत कर्मचारियों को पारिश्रमिक यानी कि कंपेंसेशन ऑफ एम्प्लॉयज, इसमें अनुपूरक आय तथा वस्तुओं के रूप में क्षतिपूर्ति भी शामिल है। सेकंड है भूमि के लिए लगान यानी कि रेंट। थर्ड है पूंजी के लिए ब्याज यानी कि इंटरेस्ट। फोर्थ है उद्यमी का लाभ यानी कि प्रॉफिट। फिफ्थ है स्वरोजगार में लगे लोगों की मिश्रित आय, mixed income of the self employed. आगे नंबर सेकंड पॉइंट है राष्ट्रीय आय की गणना। उपयुक्त विधि से हमने आय विधि के आधार पर घरेलू साधन आय की गणना की है। याद रहे इसमें विदेशों से प्राप्त आय शामिल नहीं है, किंतु यदि हम आय विधि के अनुसार राष्ट्रीय आय की गणना करना चाहें तो घरेलू साधन आय में विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय को जोड़ना होगा आय विधि द्वारा। यानी कि इसका फॉर्मूला है राष्ट्रीय आय बराबर घरेलू साधन आय प्लस विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय। इसका एग्जाम्पल सुनिए।
एक अर्थव्यवस्था में निम्न आंकड़ों के आधार पर आय गणना विधि से बाजार मूल्य पर राष्ट्रीय आय की गणना कीजिए। अब इसमें जो दे रखे हैं, जैसे वन से लेकर टेन तक, और ये करोड़ रुपए में दे रखे हैं। तो फ़र्स्ट है मजदूरी एवं वेतन, ये कितना है? चार सौ करोड़ रुपए में। सेकंड है ब्याज, ये सत्तर करोड़ रुपए में। थर्ड, कर्मचारियों को अन्य सुविधाएँ चालीस रुपए में। लगान पचास रुपए में। अवितरित लाभ दस रुपए में। विदेशों से शुद्ध आय पंद्रह करोड़ रुपए। प्रत्यक्ष कर आठ करोड़ रुपए। सामाजिक सुरक्षा अंशदान सात करोड़ रुपए। हस्तांतरण भुगतान पाँच करोड़ रुपए। शुद्ध अप्रत्यक्ष कर नौ करोड़ रुपए। इसका सॉल्यूशन सुनिए। बाज, बाज़ार मूल्य पर राष्ट्रीय आय बराबर मजदूरी एवं वेतन प्लस ब्याज प्लस कर्मचारी को अन्य सुविधाएँ प्लस लगान प्लस अवितरित लाभ प्लस विदेशों से शुद्ध आय प्लस प्रत्यक्ष कर प्लस सामाजिक सुरक्षा अंशदान। अब इसमें सुनिए, चार सौ प्लस सत्तर प्लस चालीस प्लस पचास प्लस दस प्लस पंद्रह प्लस आठ प्लस सात, इन सबको टोटल आएगा सिक्स हंड्रेड, यानी कि छः सौ करोड़ रुपए। इसका ये आंसर है। अब आगे देखिए, थर्ड पॉइंट आता है आपका एक्सपेंडिचर मेथड, यानी कि व्यय विधि। व्यय जैसे जो आय और व्यय होते हैं, आय मतलब इनकम आने का साधन, व्यय मतलब खर्च। देखिए इसका, देखिए आय गणना की यह विधि इस मान्यता पर आधारित है कि राष्ट्रीय आय एवं राष्ट्रीय व्यय दोनों समान होते हैं। इस विधि के अनुसार देश के लोगों द्वारा किसी विशेष वर्ग में जो व्यय किया जाता है उसका योग कर आय की गणना की जाती है। यह व्यय उपभोग के साथ विनियोग पर भी किया जाता है। उपभोग पर किए जाने वाले व्यय को अंतिम उपभोग व्यय यानी कि फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कहते हैं तथा यह व्यय परिवारों और सामान्य सरकारों द्वारा किया जाता है। इसके साथ ही सामान्य सरकार, परिवार क्षेत्र तथा नियमित और अर्ध निगमित क्षेत्र अपना उत्पादन बढ़ाने एवं मूल्य ह्रास के लिए पूंजीगत वस्तुएँ खरीदते हैं। इसका सूत्र है शुद्ध निर्यात बराबर वस्तुओं और सेवाओं का निर्यात मूल्य माइनस वस्तुओं और सेवाओं का आयात मूल्य। आज के लिए इतना ही। Thank you very much.